Hello students, welcome back to VBhclasses. So in this lecture we are going to study about lead storage battery. Electrochemistry की सारी वीडियोस अपलोड करी है हमने, नर्न्स्ट इक्वेशन की वीडियो अपलोड हुई है और उससे पहले हमने फैराडेज लॉ की अपलोड करी है। अब आज हमने बात करनी है, लास्ट टॉपिक है जो हमारा lead storage battery और dry cell, mercury cell, nickel cadmium cell, ये सारी की सारी वीडियोस बच्चे हम एक एक करके अपलोड कर देंगे। तो आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम ना लेंगे हम। हमको बात करनी है lead storage battery. तो lead storage battery में बच्चों हमारे पास क्या-क्या हमने पढ़ना है। इसमें सबसे पहले जैसे हमें पता होना चाहिए कि anode क्या है और cathode क्या है। सबसे पहले तो बेसिक चीज़ यही है, तीन लेआउट है इसके, एक anode, एक cathode और एक इलेक्ट्रोलाइट। कौन सा इलेक्ट्रोलाइट यूज करना है देखना इधर ध्यान से। घर में जो हमारे इन्वर्टर लगे हैं उसके साथ जो battery लगी है बच्चे, वो lead storage battery ही है। उसी की आज हमने working पढ़नी है कि जब लाइट चली जाती है तो इन्वर्टर काम कैसे करता है, battery कैसे काम करती है, बिजली कैसे बन रही है, यही सारा इस पिक्चर में हमको पढ़ना है। तो ज़्यादा जैसे हम टाइम वेस्ट नहीं करते, हमको सीधा मुद्दे पे बात करनी है कि देखो ध्यान से इधर, ये देखो बच्चों, ये हमारे पास एक है पीबी, ये पीबी की हमने इलेक्ट्रोड ले ली और इसी के साथ हमने ये लिख लिया PbO2, ये है anode पीबी और ये है PbO2। बहुत सिंपल ट्रिक से मैं आपको बताने लगा हूं कि इसको लर्न कैसे करना है रिएक्शंस को, क्योंकि बहुत से बच्चों को ये secondary cell बहुत मुश्किल लगता है। देखना ध्यान से। अब ये है हमारे पास एक, इसको सीरीज में कनेक्ट कर दिया हमने, ये देखो ये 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 battery के साथ कनेक्ट हो गया, ये दूसरा हिस्सा इसका आया, ये कनेक्ट हो गया इसके साथ, ये देखो ऐसे ऐसे सीरीज में कनेक्ट होता है। और इसमें सर हमारे पास इलेक्ट्रोलाइट क्या है, इसमें इलेक्ट्रोलाइट है बच्चों हमारे पास H2SO4, जिसकी डेंसिटी है बच्चों 1.3 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, जिसकी डेंसिटी कितनी है 1.3 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। लर्न रखनी है आपको, एमसीक्यू पूछ सकते हैं कि इन्वर्टर जब चार्ज्ड होता है तब H2SO4 जो उसमें है उसकी डेंसिटी कितनी है, we will say 1.3 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। अब इसमें बच्चों लेबल कर लेते हैं थोड़ा सा, दिस इज पीबी, ये है पीबी, lead की हमारे पास एक इलेक्ट्रोड है और ये anode पर होती है। सबसे पहले तो यही तीन चीजें पता होनी चाहिए कि पीबी anode क्या है। ये वाला जो बच्चों हमारे पास हमने थोड़ा सा नीचे करके बनाया है, दिस इज PbO2। PbO2 कहां पर है हमारे पास, cathode पर है। PbO2 is cathode, Pb is anode, electrolyte क्या है H2SO4। ये तीन चीजें आपको बच्चों लेआउट पता होनी चाहिए। किसी भी सेल को लर्न करना है, मैं dry cell भी अपलोड करूंगा, सारे के सारे जो निकल कैडमियम सारे एक एक करके वीडियो अपलोड करेंगे, बट अभी इस पे फोकस करके हमको समझना है। अगर ये समझ लगेगा तो बाकी सारे भी समझ लगेंगे। और सबसे टफ भी यही होता है जिसमें रिएक्शंस बहुत ज़्यादा है, बच्चों को बहुत प्रॉब्लम आई है, बहुत से कमेंट्स मैसेजेस आए हैं कि हमको lead storage battery इन्वर्टर की working पे वीडियो चाहिए, तो इसलिए हम उसी के लिए खास अपलोड कर रहे हैं। तो तीन चीज़ें याद रखनी है, जो भी हमारे पास battery के सेल लगे होते हैं उसमें क्या है, एक पीबी है, पीबी इज anode, PbO2 is cathode और इलेक्ट्रोलाइट इसमें बच्चों हम कौन सा यूज कर रहे हैं, H2SO4। इतना क्लियर है? मैं साइड पे खड़ा हूं, वीडियो को करो पॉज और इसको पहले नोट करो, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। अब नोट करने के बाद हमको क्या करना है, देखना है, इसकी रिएक्शंस देखनी है बच्चे हमको। ये मैं यहाँ रब कर देता हूँ ताकि सेंटर में ही लिखूं तो बेटर रहेगा। ये देखिए, अब रिएक्शंस लिखनी है, डायग्राम भी रब कर रहा हूँ, आई होप आपने ड्रॉ कर लिया हो। अगर नहीं करा तो वीडियो को पीछे लेके जाओ, पॉज करो और नोट करो। चलो बच्चों अब हम आगे करते हैं, देखना इधर ध्यान से। सबसे पहले रिएक्शन को क्या करना है, H2SO4 के दो मोल्स को बच्चों ब्रेक करना है हमने। डबल साइडेड एरो लगाएंगे, क्या लिखेंगे, four H positive plus two S O four two negative. सबसे पहला काम, इलेक्ट्रोलाइट का मतलब ही यह है कि अगर उसको हम लिक्विड में डालेंगे, किसी भी सोल्यूशन में डालते हैं, तो वो ब्रेक करता है आयंस में। H2SO4 कभी अकेला काम नहीं करेगा, वो हमेशा ब्रेक करके क्या देगा, फोर एच पॉजिटिव और SO4 two negative. Clear हो रही है? ये पहला स्टेप है, इलेक्ट्रोलाइट को ब्रेक करा। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट कौन से थे, सारी पिक्चर हमने इलेक्ट्रो में पढ़ी है। मैं ये मान के चल रहा हूं कि आपने मेरे इलेक्ट्रो के लेक्चर्स देख रखे हैं, नर्न्स्ट इक्वेशन दे रखा है, आपने लॉग वैल्यूज कैसे कैलकुलेट करनी है मैंने वीडियो वो भी अपलोड कर रखी है और उस पर अच्छा खासा रिस्पॉन्स भी हमें मिला है और भी वीडियोस आ रही है। तो सबसे पहला स्टेप इसमें हमने याद रखना है कि H2SO4 को ब्रेक करना है H पॉजिटिव और SO4 टू नेगेटिव में, ये फर्स्ट स्टेप हो गया। अब देखो बच्चों anode आया, anode पे मैंने क्या बताया था आपको, anode पर क्या है, Pb। अब anode पर इतना भी हमें याद है कि anode पर क्या होती है हमेशा ऑक्सीडेशन। anode पर oxidation, what is oxidation, removal of electron. जब कभी हम किसी मेटल से इलेक्ट्रॉन निकालते हैं उसको ऑक्सीडेशन बोलते हैं। ये चीजें मैं तो बोल रहा हूं, ऐसा भी हो सकता है कि कोई बच्चा सीधा ही lead storage battery की वीडियो देखने आ गया हो और उसने अभी तक electrochemistry के बेसिक ज्यादा अच्छे से ना पढ़े हो या हमसे ना पढ़े हो, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं कि anode पर क्या है, ऑक्सीडेशन होती है। And what is oxidation, oxidation is removal of electron. Oxidation is removal of electron. अब देखना ध्यान से, जैसे ही लेड से हम इलेक्ट्रॉन निकालेंगे दो, देखो ऐसे लिखेंगे, टू इलेक्ट्रॉन बाहर गए, Pb2 पॉजिटिव बन गया, सिंपल सी चीज है। यहां पर मैं लिखूंगा ऑक्सीडेशन हुई है लेड की anode पर। और जैसे ही बच्चों हमारे पास Pb2 पॉजिटिव है, हमको सोल्यूशन से एक SO4 टू नेगेटिव भी तो मिलेगा। अभी मैंने बताया जो इतना बड़ा डायग्राम यहाँ बनाया था उसमें ब्रेक करके H2SO4 किस फॉर्म में था, H positive SO4 negative. SO4 के कितने आयंस है, टू है, और H पॉजिटिव के कितने हैं, फोर है, जो लिक्विड हमारा इलेक्ट्रोलाइट है उसमें से एक SO4 इसने लिया और बना दिया PbSO4 सॉलिड।
PbSO4 solid. तो ओवरऑल anode की रिएक्शन क्या हुई बच्चों, ये देखना है हमको। Pb2 positive, Pb2 positive cancel, overall anode की रिएक्शन Pb, यहाँ S लिख देना, SO4 2 negative, of course ये सोल्यूशन में है तो एक्वस लिख सकते हो यहाँ पर। नेक्स्ट क्या लिखेंगे राइट साइड पे, PbSO4, ये सॉलिड है, प्लस टू इलेक्ट्रॉन। बहुत बार बच्चों आपने देखा होगा इन्वर्टर के ऊपर ना, जो बहुत पुराने इन्वर्टर हो तो उनकी बैटरी के ऊपर ना ग्रीन कलर का कुछ हमारा सॉलिड डिपॉजिट होता है, तो वो यही लेड सल्फेट है जो ग्रीन से कलर का हल्का सा ग्रीन सा जो लगता है कि हाँ भाई जब हम उसकी क्लीनिंग करने जाते हैं कि एक महीना, दो महीने बाद, तीन महीने बाद या छः महीने बाद भी हम देखते हैं तो बैटरी के ऊपर कुछ हल्का सा जमा रखा रहता है, वो इकट्ठा डिपॉजिट होता है, वो यही है PbSO4। तो पहला क्या स्टेप है हमारा, anode पे क्या हो रही है, ऑक्सीडेशन, रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है, Pb से इलेक्ट्रॉन निकालेंगे और जैसे ही टू पॉजिटिव बना उसने सोल्यूशन में से SO4 से अटैक करके PbSO4 बना दिया। अब हमारा इस वीडियो का पहला काम यह है कि हमको anode की रिएक्शन बनानी आनी चाहिए, जो कि मैंने एक से दो से तीन बार आपको रिपीट कर करके बार बार याद करवा दी होगी। I hope आपको होगी होगी, क्लियर हो रही है। ये anode की रिएक्शन है। ओके, अब मैं anode की रिएक्शन यहां लिख देता हूं, यहां पर ऊपर लिख देता हूं, यहां ऊपर शायद विजिबिलिटी ना हो, अब इधर करके लिख देते हैं। देखो Pb plus SO4 two negative बन क्या रहा है, PbSO4 plus two electron. ये बच्चों मैंने साइड पे लिख दिया रिएक्शन। अब बारी आती है cathode की। अब देखना cathode कैसे काम करता है इसमें। ये देखो जी, cathode पर होगी फिर रिडक्शन। याद कैसे रखते हैं, सी cathode, आरसी कैसे बोलते हैं हम, मैंने आपको पहले भी बताया था कि cathode को कैसे याद रखना है, RC, royal challenge Bangalore, Virat Kohli की टीम है रॉयल चैलेंज बेंगलोर, तो याद रखना है RC means reduction occurs at cathode. ये लिखो यहां पर reduction. What is reduction? Gain of electron. Oxidation क्या थी अभी पीछे, लूज ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो cathode पे क्या हो रही है, cathode पे पहले बताओ था क्या हमारा जो रिएक्टेंट मेन है, PbO2। अब दूसरी चीज ये है बच्चों, यहां समझने वाली बात है, फोकस इधर रखना, फोकस इधर रखना कि PbO2 में हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन गेन करने की टेंडेंसी है वो बच्चे ऑक्सीजन की है, तो Pb की नहीं है। लेड की, लेड में से मेटल है, मेटल तो इलेक्ट्रॉन देने में बिलीव करता है, ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन अपने पास खींचता है। तो सर रिएक्शन कैसे लिखेंगे फिर, ये देखना ध्यान से, दो इलेक्ट्रॉन गेन हुए, यही दो इलेक्ट्रॉन हमने निकली थी, यही दो इलेक्ट्रॉन हमारे निकले थे, किससे निकले थे हमने, लेड से निकाले थे। गेन कौन करेगा, ऑक्सीजन गेन करेगा, बट लेड फिर टू पॉजिटिव में चला जाएगा और ऑक्सीजन देखो अपने दो इलेक्ट्रॉन गेन करके टू नेगेटिव चार्ज बनाएगा। कितने ऑक्सीजन थे, टू, यहां भी कितने लिखे हैं, टू, कितने इलेक्ट्रॉन गेन करे, दो, तो टू नेगेटिव चार्ज आ गया। Pb अपना अलग हो गया, Pb2 positive. और जैसे ही Pb2 positive बच्चों बनता है, इसको सोल्यूशन से दूसरा SO4 2 negative मिलेगा। एक SO4 2 negative मैंने anode में यूज करा, एक SO4 2 negative मैं cathode में यूज कर रहा हूं, तो बनेगा क्या, PbSO4, वही वाली चीज।
बोलो यस और नो, ये बन गया। अब टू ओ टू नेगेटिव भी कौन सा चुप बैठेगा, अगर पॉजिटिव नेगेटिव से मिल रहा है तो ये नेगेटिव भी किसको मिलाएगा, फोर एच पॉजिटिव को लेगा, ये फोर एच पॉजिटिव को लेगा जो सोल्यूशन में पड़ा है, यही वाला ऑक्सीजन जो अभी जिसने इलेक्ट्रॉन गेन करे है, तो क्या बनाएगा, ये बना देगा वाटर मॉलिक्यूल। और कितने वाटर मॉलिक्यूल बनाएगा बच्चों, दो वाटर मॉलिक्यूल बनाएगा। देखो ऐसे, ये है cathode की रिएक्शंस। सीधा रट्टा नहीं लगाना कि सर anode की पहले लर्न करो फिर मेन cathode की लर्न करो और ओवरऑल रिएक्शन लिख, तो नहीं, ऐसे नहीं करना, हमको स्टेप बाय स्टेप चलना है। लर्न तभी होगा, लॉजिक तभी समझ लगेगा, अदरवाइज वेस्ट है सब। फिर ऐसे लर्न करना है तो अब इसकी ओवरऑल रिएक्शन बना दो, इसकी ओवरऑल रिएक्शन में जो कटिंग होती है वो काट दो पहले, ये टू पॉजिटिव टू पॉजिटिव गया, करेक्ट है, ये गया, ये टू ओ टू नेगेटिव, ये टू ओ टू नेगेटिव गया, और कुछ कट हो रहा है नहीं सर लिख दो। चलो क्या बन रहा है overall, P B O two plus S O four two negative plus four H positive plus two electron. What is on the right hand side, P B S O four plus two water molecule. ये देखो बच्चों, ये है हमारी ओवरऑल cathode की रिएक्शन, ओवरऑल cathode. अगर आपको सीधा लर्न करना है तो सीधा anode की मैंने यहां लिख रखी है, ये रही cathode की, बट बहुत मुश्किल हो जाएगा एग्जाम में अगर आप सीधा लर्न करोगे तो। Overall anode, overall cathode, I hope आपको समझ लगा होगा। अब हम ओवरऑल रिएक्शन बनाते हैं, जो हमारी मेन रिएक्शन है वो बनाते हैं। देखना ध्यान से, इधर इसको रब कर देता हूं। अब मैं ओवरऑल anode लिखने लगा हूं पहले यहाँ पे, overall anode. What is overall anode, देखना रिएक्शन क्या थी, Pb plus SO4 two negative, यही थी। On the right hand side PbSO4 plus two electron, ये थी बच्चे हमारी ओवरऑल anode जो हमने बनाई थी। अब ओवरऑल cathode क्या है ये लिख लेते हैं, इसको मैं जरा रब कर देता हूँ। ये देखिए ओवरऑल cathode नीचे लिख रखी है, ये रही हमारे पास overall cathode, that is this is overall cathode reaction is PbO2 plus SO4 2 negative plus 4H positive plus two electron, इतना कुछ है। और राइट में क्या है हमारे पास बच्चों, PbSO4 plus two water. I hope कैमरे में आ गया हो, अगर नहीं आया तो यहाँ पे टू वाटर मॉलिक्यूल लिखा है। अब देखो ध्यान से, इसको नेट देखें, नेट रिएक्शन क्या बन के आ रही है, नेट रिएक्शन क्या बन के आ रही है, ये टू इलेक्ट्रॉन टू इलेक्ट्रॉन पहले तो कैंसिल करो। अब ये देखो फोर एच पॉजिटिव और एक एस ओ फोर, यहां पर भी एक एस ओ फोर है, तो टू एस ओ फोर और फोर एच पॉजिटिव में मैं ऐसे लिख सकता हूं, सबसे पहले तो पीबी लिखो anode वाला, फिर उसके बाद क्या लिखो पीबीओ टू, ये भी लेफ्ट में आ रहा है, प्लस कर दो, प्लस ये दोनों तीनों मिलके, ये देखो मैं सर्कल कर रहा हूं, ये second and third, ये दोनों मिलके, तीनों मिलके two H two S O four बना देंगे। दो एस ओ फोर है, फोर एच पॉजिटिव है। राइट साइड क्या बनाएगा, P B S O four, P B S O four मतलब कितने P B S O four हो गए, to P B S O four हो गए, प्लस टू वाटर मॉलिक्यूल। ये रहा बच्चों हमारे पास final reaction. What is this? This is final overall reaction. This is final overall reaction. Pb plus PbO2 plus H2SO4 कितने ले रहे हैं, 2, और राइट साइड में क्या बन रहा है, PbSO4 plus two H two O. This is the discharging reaction. ये बच्चों क्या था हमारे पास, this is discharging of lead storage battery, मतलब आपका इन्वर्टर अब खत्म हो जाएगा इसके बाद। और अब डेंसिटी कितनी रह जाएगी इसकी, density changes from 1.3 to 1.2 gram per centimetre cube. इस तरह आपका इन्वर्टर की बैटरी जो है वो खत्म हो जाएगी। 6 घंटे निकलते हैं, 7 घंटे निकलते हैं, 8 घंटे निकलते हैं, it depends upon H two S O four और anode और cathode की इलेक्ट्रोड्स पर। जितना पुराना होता रहता है उतना ही हमारे पास फिर वो काम करने की उसकी कैपेसिटी कम होती रहती है। ये सारे इसके फैक्ट्स है। अब इस पे क्वेश्चन सीधा भी आ सकता है कि write the reactions of lead storage battery, how the batteries work, ऐसे बहुत से क्वेश्चन बन सकते हैं। anode रिएक्शन भी आ सकती है, cathode रिएक्शंस भी आ सकती है, ये सारी की सारी चीजें पूछ सकता है एग्जामिनर। और ये बच्चों discharging है। अगर मैं आपको बताऊं इसकी recharging 2 मिनट लगेंगे, आप पेशेंस रखना, ऐसा ना हो कि फटाफट जल्दी जल्दी वीडियो आगे निकाल दो, 2 मिनट लगेंगे। recharging रिएक्शन से एक बार देख लो कि कैसे होती है। अब देखना recharging में हम स्प्लिट करके नहीं पढ़ेंगे, जैसे इसकी स्प्लिट करके पढ़ी है ना, recharging सीधी पढ़ेंगे। अब देखो recharging में क्या होगा, जो रिएक्शन रिवर्स करनी है हमने, जो रिएक्शन cathode पर थी discharging में जो cathode पर थी वो recharging में anode पर होगी, वो भी उल्टी। हमको रिवर्स भी करनी है और चेंज भी करना है। जैसे इस पे anode पे ये वाली रिएक्शन थी, but this is now recharging. मैं यहां लिख रहा हूं आपका जो बैटरी है वो रिचार्ज हो रहा है, तो क्या लिखूंगा recharging reaction, P B S O four plus two H two O. बच्चे देखो रिवर्स करा, ये वाला इधर आ गया, और राइट साइड में क्या बनेगा, P B O two plus S O four two negative plus four H positive plus two electron. ये रहा बच्चों आपके पास anode पे जो रिएक्शन होनी है। ये जो मैंने लिखी है ये anode पे रिएक्शन लिखी है जो anode पे होनी है। क्लियर हो रही है ये चीजें? जो recharging की रिएक्शन है, पहली बात तो जो cathode पे हो रही है वो इधर anode पे होगी, फिर उसको रिवर्स भी करना है, जो राइट में प्रोडक्ट में था वो रिएक्टेंट में आ जाएगा। इसी तरह से अब बच्चों मेरे को ये बताओ cathode पे कौन सी रिएक्शन होगी जो इधर anode पे हो रही थी, और वो भी reverse. What is reverse? P B S O four plus two electron gain करके राइट में क्या बनेगा, P B plus S O four two negative.
बोलो यस और नो, क्लियर हो रही है चीजें? अब बच्चों आपको ओवरऑल रिएक्शन लिख दो, क्या दिक्कत है? Two electron two electron cancel, क्या बनेगी देखना इधर, two P B S O four plus two water molecule. On the right hand side what will be the compound form? Pb plus PbO2 plus two H two S O four. अब देखो recharging में H two S O four फिर से बन रहा है। जब इन्वर्टर रिचार्ज होता है, बैटरी खत्म होने के बाद जब लाइट आ जाती है, रिचार्ज होता है, तब H two S O four बच्चों राइट साइड में प्रोडक्ट साइड में बन रहा है, जो कि फिर से रेडी हो रहा है, ताकि H two S O four फिर से जब कभी लाइट जाए तो कंज्यूम करके फिर से ये रिएक्शन सारी कराएगा। तो जब तक इलेक्ट्रोलाइट बनता रहेगा, इलेक्ट्रोलाइट फिर बाद में यूज करने के लिए बनता रहेगा, बार बार बनेगा। इस तरह से इन्वर्टर क्या करता है, डिस्चार्ज होता है, फिर उसके बाद H two S O four की फॉर्मेशन होती है तो रिचार्ज होता है, तीन घंटे रिचार्ज में ले लेगा, दो घंटे रिचार्ज में ले लेगा, और फिर आठ घंटे का बैटरी बैकअप आपको देगा। तो आपको डिस्चार्जिंग भी पढ़ना है, आपको recharging भी पढ़ना है। हमें नहीं पता बोर्ड वाले कौन सा क्वेश्चन सेट कर रहे हैं, neet वाले कौन सा क्वेश्चन सेट कर रहे हैं, is it from discharging और recharging. एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में recharging पर क्वेश्चन है, बट थ्योरी में बुक में उसमें discharging पे दे रखा है। तो हमको दोनों तरीके से पढ़ना था। अब हमको ये सारा का सारा एक बार फिर से लिख के देखना है। electrochemistry है, इसको बिल्कुल लाइटली मत लेना, शो सम रिस्पेक्ट। ऐसा ना हो कि आपने एक बार वीडियो देखी फिर बाद में लिखा ही नहीं, दो से तीन बार लिखो। इस तरह से अब हम मरकरी सेल भी कर लेंगे, इजी होगा। वैसे वो प्राइमरी सेल है, पहले करना चाहिए था, बट अगर हमने इतना बड़ा रिएक्शंस वाला समझ लिया तो वो बहुत ईजी लगेगा। Mercury cell, dry cell, lead storage, nickel cadmium और फ्यूल सेल, ये पांच सेल और बैटरी आपको पढ़ने हैं आपके फाइनल बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए, आपके neet jee के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।